और क्वेश्चन सब करे हो?
सर सारा नहीं किए।
ठीक है ठीक है, तो पहले जो टॉपिक था उसको देखते हैं। तो हम लोग का रोटेशन का लास्ट टॉपिक ही है कार टॉपलिंग। ठीक है, जैसे कि अगर हम लोग पहले तो पढ़े हैं ये कि अगर ऐसा हमारा रोड रहता है, ठीक है, और एक सिंपली ऐसा कार है किसी स्पीड we से जा रहा होता है, तो हम लोग बोलते हैं स्किडिंग के लिए। ठीक है, अगर रेडियस are है तो फॉर सेफ टर्न, ठीक है, यहाँ पे हम लोग स्किडिंग बोला करते थे पहले, जो हम लोग सर्कुलर मोशन में पढ़े थे उसके लिए हम बोल रहे हैं। ठीक है, नो स्किडिंग के लिए, सेफ टर्न के लिए जो हमारा होता था, यहाँ पे हम बोलते थे कि फ्रिक्शन इधर की तरफ लगेगा क्योंकि हम बाहर की तरफ पुश करते हैं तो वो गाड़ी जो है बाहर की तरफ स्किड करना चाहता है, तो ये फ्रिक्शन का वैल्यू ही हमको mv² by r provide करेगा, यानी सेंट्रिपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा, जिसका value maximum mu mg हो सकता है। तो यहाँ से हम लोग बोले थे कि v का जो मैक्सिमम लिमिट होगा वो अंडर रूट, यहाँ से हमको दिख रहा है म्यू आर जी होगा। ठीक है, तो ये हम लोग कब कहे थे कि जब कार को एक बॉक्स समझे थे, बोले थे कि सिर्फ स्किडिंग के लिए। लेकिन अब हम बात कर रहे हैं टॉपलिंग का। टॉपलिंग यानी पलटना का होता है, यानी कि पलट जाए। देखे होगे कि मोस्टली ये जो चीजें होती हैं ये जितना हाई होगा उतना ही ज्यादा टॉपलिंग होता है, यानी ट्रक या बस जो होता है घूमते वक्त पलटने का चांसेस उसके ज्यादा होते हैं एज कम्पेयर टू छोटी गाड़ियां जैसी कार हो गई। क्लियर है? तो उसी चीज के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे टॉपल का। ठीक है, ये था फॉर सेफ टर्न, यानी कि स्लाइडिंग स्किडिंग का बात कर रहे थे हम। लेकिन अब अगर हम टॉपलिंग का बात करते हैं तो लेट से हमारा रोड जो है ऐसा ही टर्न है, ये हमारा रोड हो गया। ठीक है, इस पे हम मान लेते हैं कि एक गाड़ी है, ऐसा बना रहे हैं क्योंकि हम इसके चक्के को शो करना चाह रहे हैं। ठीक है, ये ऐसा अंदर की तरफ स्पीड से जा रहा है, यानी कि हम पीछे से खड़े होके देख रहे हैं। ये इसका रेडियस कुछ होगा यहाँ से यहाँ तक, ये कुछ हम मान लेते हैं कि are radius है, ठीक है। पीछे से हम मान लेते हैं कि ऐसा टैंकर ट्रक है आगे की तरफ जा रहा है, ठीक है। इतना बात समझ पा रहे हो? हेलो,
यस।
ठीक है। ऐसा टर्न है और ये ट्रक जो है इस रोड पे ऐसा अंदर के, मतलब कि ये मोड़ पे समझो कैसा टर्न लेते हुए जा रहा है, हम पीछे से खड़े होके देख रहे हैं। इसका जो सेंटर ऑफ मास होगा इधर कहीं होगा। ये जो हम बोल रहे हैं इसका सेंटर ऑफ मास है और इसका सेंटर ऑफ मास अर्थ से लेट से कि एच हाइट पे है, ठीक है। अब तुम लोग बताओ कि इस पे फ्रिक्शन किधर की तरफ लगेगा?
सर अंदर की तरफ।
लेफ्ट साइड, यानी कि इस चक्के पे इधर, इस चक्के पे इधर, दोनों फ्रिक्शन सेम होगा या अलग अलग होगा? अगर दो सरफेसेस बनाए हैं, दो चक्का दिखा रहे हैं, दोनों पे अलग अलग होगा या सेम होगा? बोलो।
सर अलग अलग होगा।
अलग अलग होगा। क्यों?
सर रेडियस अलग है।
फ्रिक्शन में रेडियस का क्या मतलब है? वहां तो नॉर्मल से रिप्रेजेंट करते हैं ना,
सर राइट वाले पे सर ज्यादा नॉर्मल लगेगा।
ठीक है। ठीक है, देखो अगर ध्यान से तो ये अगर ट्रक जाएगी तो बाहर की तरफ ऐसे पलटने का चांसेस ज्यादा होंगे, ठीक है। अब यहाँ सोचो, फील करो, ठीक है, कि ट्रक जा रही है, ठीक है, या बस जा रहा है, ऐसा मोड़ आया तो हम किधर की तरफ धक्का देते हैं? बाहर की तरफ, यानी कि जो हम N2 लिखे हैं वो ज्यादा होगा एज कंपेयर टू N1। मान लेते हैं कि चक्का और इसके बीच में म्यू सेम हो, सरफेस के बीच में, रोड के बीच में, लेकिन नॉर्मल अलग अलग होने की वजह से हम बोलेंगे कि फ्रिक्शन दोनों जगह सेम नहीं होंगे, अलग अलग होंगे। हाँ, अगर नॉर्मल सेम होता तो हम बोल सकते थे कि हाँ सेम फ्रिक्शन भी लगेगा, लेकिन हम जानते हैं कि अगर ऐसे बस जाती है तो बाहर की तरफ हम झटका देते हैं, लगता है कि हम बस से बाहर निकल जाएंगे बाहर की तरफ, यानी कि हम बस के वाल पे झटका, यानी पूरा का पूरा बस का नॉर्मल भी जो है इधर की तरफ शिफ्ट हो जाता है, N2 ज्यादा होगा एज कंपेयर टू N1, ठीक है। यानी कि अगर हम फील करें कि बस ऐसा अगर टर्न ले रहा है तो बाहर वाला जो रेडियस है उसकी तरफ नॉर्मल ज्यादा होगा, उसकी तरफ उसका झुकाव ज्यादा होगा, यानी टॉपल करने के जो चांस होंगे इसके इस डायरेक्शन में होंगे।
ठीक है, अगर ये फील कर पा रहे हैं अगर हम लोग, तो अब हमारा काम है कि क्या होगा वो सब चीजें पता करना। तो हम इतना चीज देख लिए कि अगर m मास का अगर हमारे पास कोई भी गाड़ी है तो यहाँ पे इधर की तरफ mg लग रहा होगा, ठीक है, यानी कि ये सारे फोर्सेस हमको लगते हुए दिख रहे हैं। दोनों चक्के अगर दिखा रहे हैं, दो ही दिख रहे हैं, आगे वाले पे भी वैसा ही बिहेव करेगा। तो हम लोग दो ही को लेके चल रहे हैं, तो एक पे N1 एक पे N2। N1 और N2 में कौन ज्यादा होगा? अगर समतल रोड होता, बराबर खड़ा होता तो N1 N2 बराबर होता, लेकिन हम ऐसे अगर अंदर की तरफ जा रहा है तो हम जानते हैं अपने ऑब्जर्वेशन से कि ये बाहर की तरफ झुकाव इसका ज्यादा होगा, तो N2 ज्यादा होगा N1 से। अच्छा, इसी में अगर हम तुमसे पूछे कि जब टॉपल होने का कंडीशन आएगा तो N1 और N2 में क्या रिलेशन आएगा, कुछ बता सकते हो?
सर N1 0 हो जाएगा।
N1 जो है कंटेक्ट छोड़ेगा और N2 जो होगा मैक्सिमम यानी mg के बराबर हो जाएगा।
यस।
ठीक है, टॉपल होने के लिए इधर जो लेफ्ट साइड का चक्का है, व्हील है, उसको अपना कंटेक्ट छोड़ना पड़ेगा, यानी कि N1 को जीरो होना पड़ेगा। वो मिनिमम कंडीशन होगा हमारा टॉपल होने का। तो जब इतना जानते हैं तो इसके बाद क्या काम करना है, इक्वेशंस, नए इक्वेशंस लिखते हैं हम। फोर्स बैलेंस करें तो हमको एक इक्वेशन दिख रहा है कि N1 plus N2 equal to mg है, एंड F1 plus F2 जो है वो mv square by r के बराबर होगा। ठीक है, कभी भी अगर सेंटर की तरफ सर्कुलर मोशन में फोर्स जो लग रहा होता है वो सेंट्रिपिटल फोर्स होता है, जिसका value mv square by r होता है। तो हम ये दो इक्वेशंस तो यहाँ से लिख सकते हैं, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं। अगर हम torque about centre of mass लिखें, ठीक है, torque about centre of mass अगर हम लिखना चाहते हैं तो क्या लिखेंगे? सेंटर ऑफ मास पे अगर हम, ये सेंटर ऑफ मास है, इस पे बैठ के अगर हम देखेंगे तो mg का टॉर्क जीरो, सिर्फ N1 N2 F1 और F2 का होगा। तो लिखते हैं, ध्यान से यहाँ फिगर में देख लो कि सेंटर ऑफ मास पे जब हम बैठ रहे हैं तो N1, F1 और F2 तीनों क्या उसको क्लॉकवाइज रोटेट कराने की कोशिश कर रहा है? बोलो। N1, F1 and F2 तीनों जो फोर्सेस हैं सेंटर ऑफ मास से अगर हम ऑब्जर्व करें तो तीनों के तीनों फोर्सेस क्लॉकवाइज रोटेट कराने की कोशिश कर रहे हैं। रोक कौन सकता है? तो सिर्फ N2।
यानी कि अगर हमें मान लेते हैं कि कंटेक्ट कुछ छूटा नहीं है, तब रोटेट अभी नहीं कर रहा है, तो ये जो टॉर्क होगा बैलेंस्ड होगा, यानी कि N1, F1 और F2 का जो टॉर्क होगा वो N2 balance कर रहा होगा। तो कैसे लिखेंगे ध्यान से बोलो। तो यहाँ पे हम एक चीज और लिखना चाह रहे हैं, ये जो सेंटर ऑफ मास ये दूरी A है, यहाँ से भी इस चक्के की दूरी मतलब A ही है, इस सेंटर से दोनों चक्के की दूरी जो है सेम है, वो कितना कितना है A। अब बोलो टॉर्क क्या लिखें, तो जिसका जिसका सेम है उसको हम ऐड कर देते हैं, यही होगा। बोलो। अच्छा यहाँ F1 H दूरी पे है, हेलो होगा,
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं इसको F1 plus F2 H is equal to N2 minus N1 into A, ठीक है। यहाँ से हमको दिख रहा है F1 plus F2 जो है mv square by R, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं mv square by R into A को हम इधर ला रहे हैं तो H by A equal to N2 minus N1। अगर इसको हम 1 बोलते हैं, इसको 2 बोलते हैं, इसको हम 3 बोलते हैं, ठीक है। ये चीज रखे हैं फ्रॉम 2। अब यहाँ से सॉल्विंग 1 एंड 3, ठीक है, 1 और 3 को ध्यान से इक्वेशंस को देखो। अगर हम जोड़ देते हैं तो N1 cut जाएगा, तो हमको N2 का वैल्यू कितना मिलता हुआ दिख रहा है बताओ, mg by 2 plus mv square by 2r into h by a दिख रहा है। बोलो इक्वेशन 1 और 2 को जोड़ेंगे तो 2n हो जाएगा, तो इसलिए हम इधर लाके 2 से डिवाइड कर दिए हैं दोनों को जोड़ के। क्लियर है। वैसे ही अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो n1 का वैल्यू हमको मिल जाएगा mg by 2 minus mv square by 2r into h by a, mill रहा है, ठीक है।
Yes sir.
इक्वेशन है, सॉल्व करना है। यहाँ पे अगर तुम लोग भी चाहो तो डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से n1 और n2 का वैल्यू हमको मिल गया, यानी कि किसी भी वेलोसिटी के साथ अगर हम रिलेट करके देखें तो इतना हमको n1 and n2 मिल रहा होगा। अगर टॉपल करना है तो कंडीशन क्या था, बोलो n1 क्या हो जाना,
Sir, N1 is equal to 0 और N2 is equal to mg।
n1 limiting, हाँ यानी कि लिमिटिंग केस में n1 जो होना चाहिए लेस देन इक्वल टू 0 होना चाहिए, लेकिन हम जानते हैं कि ये 0 के बाद तो इससे कम तो और हो नहीं सकता है, तो हम इक्वल टू 0 कर देते हैं। और केस के लिए जैसे कि अगर हम भी का रेंज निकालना चाहते हैं इसलिए हम लेस देन लगा देते हैं। हम जानते हैं कि कंटेक्ट छूट गया तो नॉर्मल 0 हो गया, लेस देन 0 करने का मतलब निगेटिव, ऐसा कुछ नॉर्मल में होगा नहीं, क्योंकि जब कंटेक्ट ही नहीं है तो नॉर्मल किस बात का, ठीक है, नहीं नॉर्मल 0 होना चाहिए, ये हम बात कर रहे हैं और ये सकते हैं। लेकिन हमको वेलोसिटी का रेंज यानी कि लिमिटिंग वैल्यू की बात कर रहे हैं, इसलिए हम लगा दे रहे हैं लेस देन इक्वल टू 0 होना चाहिए। बाद में भी लगा सकते हैं, मैथमेटिकल है, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, ध्यान से देखो, this implies that कितना आ जाएगा, mg by 2 minus less than equal to हो जाएगा mv square by 2r into h by a, यानी कि v should be,
तो
हाँ
सर वो एरो इनइक्वालिटी का साइन उल्टा रहेगा।
क्यों,
सो माइनस वाला उधर जाएगा ना।
हाँ तो इधर n लिखते तो माइनस में यही था ना, इसको इधर लेते आए, दिखा,
यस, यस दिख गया।
ठीक है। तो यहाँ से हमको भी क्या दिख रहा है, ये m by 2 m by 2 तो कैंसिल हो जाएगा, पॉजिटिव ही है, r positive ही है, a तो कांस्टेंट ही है, पॉजिटिव ही है, इसको हम लोग लिख सकते हैं r g a by h, यानी कि हमको इस वेलोसिटी से ज्यादा अगर रखेंगे तो टॉपल होगा, इस वेलोसिटी से कम रखेंगे तो टॉपल नहीं होगा। तो लिमिटिंग केस इसीलिए लगाए थे ताकि हमको वेलोसिटी में यहाँ पे हमको समझ में आए कि जो हमारा velocity maximum for safe turn क्या होना चाहिए, यानी कि for safe turn without toppling V max जो होना चाहिए वो कितना, तो equal to under root R G A by H. यहाँ पे अगर ध्यान से देखो तो ए क्या है, तो अगर ये हमारा गाड़ी के बीच का चक्का था ऐसा था, तो हम इसको बोल रहे हैं ये 2a है और ये जो है इसका centre of mass h है। रेडियस तो r है ही, जितना बड़ा रेडियस रहेगा वेलोसिटी उतना ही ज्यादा रहेगा।
अब यहाँ पे देखते हैं किस किस फैक्टर्स पे ये डिपेंड करता है।
तो
मैक्सिमम स्पीड से, हाँ
वहाँ पे n1 less than equal to 0 रहेगा या फिर सर लेस देन कैसे हो सकता है वहाँ पे?
तब से तो यही बता रहे थे, नहीं सुने?
मिस हो गया, बता दीजिए।
यही तो बोल रहे थे कि हम बोल रहे हैं कि N1 normal है, कंटेक्ट छूटेगा, इसका मतलब नॉर्मल खत्म, यानी नॉर्मल मिनिमम जीरो हो सकता है। निगेटिव नॉर्मल का क्या मतलब हुआ? हम यहाँ पे इनइक्वलिटी इसलिए लगा रहे हैं ताकि हम वेलोसिटी का बात समझ सकें, ठीक है, मैथमेटिकल टर्म को डिफाइन करने के लिए और कुछ नहीं, ठीक है। जैसे यहाँ इक्वल करते तो यहाँ पे हमारा क्या आता है, इक्वल आता वेलोसिटी। अगर इक्वल वेलोसिटी आता तो मैक्सिमम होता या मिनिमम होता, हम कैसे बताते? तो इसलिए बस इनइक्वलिटी साइन लगाएं और कोई रीजन नहीं, ठीक है। यानी कि अगर हम इन लेस देन का साइन नहीं लगाते तो हमको भी ये आता। अब वो मैक्सिमम होता कि वो मिनिमम होता हम कैसे पता करते? सेफ टर्न के लिए वो मैक्सिमम वैल्यू आता कि मिनिमम आता, तो इसलिए हम इनइक्वलिटी साइन लगाएं और कोई रीजन नहीं। क्लियर है?
सो उल्टा भी तो हो सकता था, n1 greater than equal to 0।
Greater than करते तो कैसे होता बताओ?
सर मिनिमम 0 जा रहा ना, तो लास्ट उसका 0 तक जाएगा, उसके अलावा तो सर वो 0 से हमेशा n1 बड़ा ही होगा।
टॉपल होने के लिए जीरो से अगर ज्यादा रखोगे तो टॉपल करेगा कभी?
No sir.
तो इसलिए हम लेस देन का लगाए। जब कंटेक्ट छूट रहा है, यानी कि जब वो खड़ा था, हॉरिजॉन्टल था, तो उस पर mg/2 लग रहा होगा, दोनों नॉर्मल बराबर लग रहा होगा। अब Move करने लगा तो ये नॉर्मल घटता घटता गया तो इक्वल टू जीरो पहुंचा, तो ग्रेटर देन इक्वल टू 0 लिखेंगे या लेस देन इक्वल टू 0 लिखेंगे अगर हमको इनइक्वलिटी बनाना हो तो, ठीक है।
Yes sir.
कंडीशन ये होना चाहिए कि नॉर्मल जीरो होना चाहिए, कंटेक्ट छूट जाना चाहिए। लेकिन मेन है कि हम वेलोसिटी अगर उस समय पे निकालेंगे तो वेलोसिटी क्या होगा, मैक्सिमम होगा मिनिमम होगा, ये हम समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता। तो इसलिए अगर हम इनइक्वलिटी ऐसा लिख लिए तो हमको लग रहा है कि भाई सेफ टर्न करना है तो मैक्सिमम इतना स्पीड से हमको चलना चाहिए, इससे कम चलेंगे बढ़िया है, इससे ज्यादा हुए लुढ़क जाएंगे। क्लियर है?
यस.
ठीक है। अब यहाँ पे हमको दिख रहा है कि maximum speed for safe turning के लिए, यानी विदाउट टॉपल करते हुए हमको इतना स्पीड से ही मूव करना है। इससे अगर हम ज्यादा हो गए तो टॉपल कर जाएंगे, ठीक है। इस स्पीड से अगर हम ज्यादा स्पीड बढ़ा देते हैं तो टॉपल हो जाएंगे, क्योंकि ये कंडीशन हम लिखे हैं ये फॉर टॉपलिंग है, ठीक है, टॉपल होने के लिए वेलोसिटी इतना से ज्यादा होना चाहिए और मैक्सिमम इतना, यानी कि इससे अगर लेस रहेगा तो सेफ टर्न होगा। ठीक है, अब यहाँ किस किस फैक्टर्स पे डिपेंड कर रहा है, तो ध्यान से देखें तो आर और जी, तो रेडियस जी है वो तो है ही, वो तो भाई रोड है तो are fix है, जी फिक्स्ड है। अगर हम कार ट्रक कुछ भी बनाना चाह रहे हैं तो ए और एच इन दो चीजों पे डिपेंड करता है। ठीक है, ए क्या है तो सेंटर ऑफ मास हो चक्का, यानी कि 2a अगर हम वहां पे रखते ऊपर नीचे 2 से डिवाइड मल्टीपल कर देते तो 2a हमको मिल जाता है, यानी कि चौड़ाई होगी गाड़ी की चौड़ाई। ठीक है, अगर गाड़ी जितना चौड़ा रहेगा टॉपल करना उतना मुश्किल होगा या आसान होगा, बताओ?
सर मुश्किल होगा।
मुश्किल होगा। यानी कि अगर हम उसकी चौड़ाई बढ़ाते हैं तो हम ज्यादा स्पीड से भी इस रेडियस के जो टर्न है उसको हम पास कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा बात हाइट, हाइट अगर ज्यादा रहेगा तो आसान होगा टॉपल करना, या फिर हाइट कम रहेगा तो?
हाइट ज्यादा रहेगा तो।
हाइट ज्यादा रहेगा तो जल्दी से टॉपल कर जाएगा, टॉपलिंग करना आसान होगा। लेकिन अगर हाइट कम रहा तो टॉपलिंग मुश्किल है। तो यही रीजन है कि जो हमारे स्पोर्ट्स कार बनती हैं, देखोगे जो मोटे मोटे चक्के होते हैं एकदम जमीन में सटा हुआ रहता है और उसका चौड़ाई भी थोड़ा ज्यादा रहता है, चक्का बाहर की तरफ ऐसा मोटा वाला दिख रहा होता है, बीच में ड्राइवर सीट होता है और पूरा बिल्कुल जमीन में सटा हुआ रहता है। क्यों? क्योंकि उन लोग को रेसिंग करना है तो टर्न आएगा, टर्न आएगा तो वहां पे उसको ज्यादा, जितना ज्यादा स्पीड से वो पास करेगा उतना ज्यादा आसानी से वो रेस जीतेगा। ठीक है, तो स्पोर्ट्स कार या फिर स्पोर्ट्स में जो यूज करते हैं वो लोग, इसीलिए उसका चौड़ाई थोड़ा ज्यादा रखते हैं और हाइट कम रखते हैं। अब ट्रक ये सब का हो गया तो भाई रोड का चौड़ाई जो है वो फिक्स है कि भाई इतना में रखना है, हम अपने हिसाब से डिजाइन नहीं कर सकते हैं, तो उसका चौड़ाई फिक्स रखना पड़ेगा। अब हाइट उसी के हिसाब से हमको मेंटेन करके बनाना पड़ता है। ठीक है, और ज्यादा सपोर्ट, ज्यादा अगर लंबा गाड़ी बना देते हैं तो ज्यादा चक्के लगाने पड़ते हैं तो सपोर्ट के लिए। ठीक है कि एक ही जगह पे अगर वेट आ जाएगा तो वहाँ पे कुछ तो रहना चाहिए, नहीं तो बेंडिंग एंडिंग स्ट्रेस ये सब जनरेट हो जाएगा। तो खैर वो अलग मैटर हुआ। यहाँ पे हमको दिख रहा है कि अगर हम लोग हाइट कम रखे चौड़ाई ज्यादा रखे तो सेम रेडियस का अगर हमको कर्व मूव करना है तो हम ज्यादा स्पीड से सेफली टर्न कर सकते हैं। लेकिन अगर हम चौड़ाई कम रखे हाइट ज्यादा रखे तो उसी कर्व को मूव करने में हमको स्पीड कम करके मूव करना पड़ेगा। क्लियर है?
यह चीज हम लोग अपने एक्सपीरियंस से भी कह सकते थे कैसा होना चाहिए, यहाँ पे हमको न्यूमेरिकली भी मिल रहा है। ठीक है, यानी कि यहाँ से हमको दिख रहा है कि if h decreases and a increases, toppling case chances reduces। ठीक है, अगर हम h को डिक्रीज करें, सेंटर ऑफ मास जितना जमीन में सटा हुआ रहेगा उतना ही टॉपलिंग का केस कम होगा। क्लियर है इतना? हेलो,
यस।
ये क्वेश्चन करो। एक रॉड है, ठीक है, यहाँ पे वो हिंज किया हुआ है, ठीक है, इसको हम यहाँ से स्लाइटली पुश कर दिए, ठीक है, मास m है, रेडियस लेंथ L है। Find normal force exerted, ये शायद पूछे थे एक बार, hinge when rod makes 60 degree with vertical। Hello,
Yes sir.
ठीक है, एक क्वेश्चन पहले भी शायद पूछे थे तुम्हें, अब चूंकि सब खत्म हो चुका है तो इसको देख लेते हैं कैसे बनेगा।
हो गया
Sir mg by √3।
mg by √3, पता नहीं आंसर नहीं दिया, आंसर देखने बाद पीछे जाना पड़ेगा। कैसे करे हो?
सर वो mg का कंपोनेंट ब्रेक किए और नॉर्मल का कंपोनेंट ब्रेक किए, फिर जो रॉड के साइड था उसको इक्वल टू कर दिए।
रोटेट करिए यहाँ पे होगा, ठीक है, यानी कि को ओमेगा कैसे फाइंड करेंगे? ओमेगा हम क्या लिखेंगे?
Hello hello hello,
Yes sir.
आवाज आ रहा है?
यस सर आया।
ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग फॉर ओमेगा, अगर ओमेगा फाइंड करना है तो initial equal to E final लगा सकते, ठीक है। तो कितना आएगा, यानी कि वही चीज है, gain in kinetic energy in kinetic energy potential energy कितना चेंज हो रहा है, फर्स्ट का यहाँ पे L/2 दूरी पे था, ठीक है। अब इसका इतना हाइट नीचे आ गया, ये हाइट हम लोग h अगर बोल दें तो ये कितना होगा बोलो, काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, रोटेशन कर रहा है तो 1/2 I omega square equal to mg L/2 1 minus cos of 60 degree लिख सकते हैं हम लोग। रॉड है ml square by 3 आएगा, mg L by cos of 60 degree होता है 1/2 तो इंटू 1/2। तो यहाँ से हम ओमेगा फाइंड कर सकते हैं, के लिए 3/2 g by L का अंदर आ रहा है इतना। अल्फा फाइंड करना है तो टॉर्क का mg नीचे लग रहा है, यहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो जाएगा, तो टॉर्क अगर लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, mg L by 2 sin 60 degree is equal to I alpha, यानी कि ml square by 3 into alpha. यहाँ से अल्फा हमको मिल जाएगा, ml ml cancel, 3/2 G by L sin 63 √3/2।
Sir normal निकालना है।
हाँ,
सर मेरा कुछ और आया।
ये हम अल्फा और ये चीज निकाल के रख लिए, ओमेगा और अल्फा, ठीक है। तो अल्फा इतना आ रहा है 3√3/4 GL, यानी कि हम इसको ऐसे लिख ले रहे हैं जी बाई एल। ये हमको अल्फा और ओमेगा आ गया, नॉर्मल निकालना है तो कैसे निकालेंगे, अब आते हैं सवाल पे। ये हम निकाल कर भी रख लिए, ठीक है, क्योंकि इसका जरूरत था। ये हमारा हिंज है, इस हिंज के अबाउट ये ऐसा रोटेट कर रहा है। मान लेते हैं हम हमेशा बोले थे हिंज है तो दो हम लोग कंपोनेंट लेंगे नॉर्मल का, तो NX और NY मान लिए, ठीक है। अगर हम इसकी सेंटर ऑफ मास का बात करें तो सेंटर ऑफ मास जो मूव कर रहा है वो क्या y और x direction दोनों में उसका डिस्प्लेसमेंट हो रहा है? बोलो।
यस।
सेंटर ऑफ मास पहले यहाँ था, अब यहाँ आ गया है, यानी कि वो x और y दोनों में उसका डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। यानी कि उस पर कुछ x direction में भी फोर्स लग रहा है और कुछ y direction में भी लग रहा है, लेकिन वो लग कहाँ से सकता है? mg की बात करें तो सिर्फ y में ही लगेगा, x में कौन लगाएगा? तो हम बोल रहे हैं कि nx लगा रहा है। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि nx जो होगा mass into acceleration into x direction होगा, ठीक है। तो उसका एक्सेलरेशन हम कैसे लिखेंगे? तो हम जानते हैं कि अगर ये सेंटर ऑफ मास है तो इसका कुछ टेंजेंशियल होगा और इधर की तरफ ए रेडियल होगा। ए टेंजेंशियल अगर हम लिखते हैं तो क्या लिखेंगे बोलो? Are into alpha, यानी कि L by 2 into alpha. And A radial लिखना होगा तो क्या लिखेंगे? ओमेगा स्क्वायर are, यानी कि omega square L by 2। Clear है? तो यहाँ से ये हमको मिल जाएगा कितना? 3√3 by 8 g। L L cancel हो जा रहा है, ऊपर से यहाँ से हम देख रहे हैं 3√3 बाई 8, और ओमेगा स्क्वायर L by 2 अगर लिखते हैं तो 3/2 है तो 3/4 हो जाएगा। ये हमको दो एक्सेलरेशन मिल गया, ए टेंजेंशियल और ए रेडियल।
ये आया एक्स डायरेक्शन का। वाई डायरेक्शन में देखें तो डिस्प्लेसमेंट नीचे है, यानी कि m g minus N of y लिखेंगे तो लिखेंगे m of a x a y y direction में। अब एक्स और वाई डायरेक्शन में हमको कंपोनेंट्स निकालने पड़ेंगे, तो यहाँ से हम अगर ऐसा एक ड्रॉ कर ले, ठीक है, तो ये 60 है तो ये भी एंगल हमको 60 ही मिलेगा, ये 30 हो जाएगा तो ये हमको 60 ही मिलेगा। तो यहाँ से हम ax क्या लिख सकते हैं, A tangential cos of 60 degree minus A radial sine of 60 degree, ठीक है। और AY अगर लिखोगे तो यहाँ से ध्यान से देखो तो A tangential sine of 60 degree plus A radial cos of 60 degree. हम फिगर देख के लिखे हैं, इन दोनों का वैल्यू निकाल के ऊपर वाले में पुट करेंगे, nx और ny आ जाएगा, उन दोनों का रिजल्टेंट जो होगा नेट हमारा नॉर्मल होगा।
सर एग्जैक्ट निकालिए ना इसका आंसर।
तो सॉल्व करके बताओ तुम लोग कितना आ रहा है, ये कितना आ रहा है ए टेंजेंस।
मैंने सर ऐसा नहीं कर सकते sir. Sir centre of mass का जो एक्सेलरेशन रहेगा उससे हम लोग डायरेक्ट रिलेट नहीं कर सकते?
तो सेंटर ऑफ मास का ही तो एक्सेलरेशन हम लिखे हैं,
तो उससे मेरा √13/16 mg।
कैसे करेंगे, क्या किए हो बताओ।
Sir
लो।
sir centre of mass sir 60 degree पे सेंटर ऑफ मास का एक एन एन का सर दो कंपोनेंट लिए, एक्स और वाई। सर एक अलोंग the rod लिए और एक परपेंडिकुलर रॉड। सो उसमें फिर और mg का सिर्फ दो कंपोनेंट ब्रेक कर लिए सिर्फ अलोंग the rod और एट 60 डिग्री एंगल पे और परपेंडिकुलर रॉड।
ठीक है,
सर जो mg cos theta के जो परपेंडिकुलर रॉड का डायरेक्शन में से उस डायरेक्शन में उसका हम लोग नॉर्मल और उससे रिलेट किए उसका लीनियर एक्सेलरेशन से रिलेट करके।
कर सकते हो, जैसे कि यही कर रहे हो ना कि ऐसा है, एक इधर की तरफ नॉर्मल ले लिए, एक इधर की तरफ नॉर्मल ले लिए, mg इधर है तो mg का एक कंपोनेंट इधर, एक कंपोनेंट इधर, और इसका एक्सेलरेशन एक इधर की तरफ और एक इधर की तरफ, यानी कि यही वाला ए टेंजेंशियल और ए रेडियल का ही यूज कर लेंगे।
Yes sir. Yes sir.
ठीक है, बात बराबर ही है। हम यहाँ पे फोर्सेस को रख के एक्सेलरेशन का कंपोनेंट ले रहे हैं, तुम एक्सेलरेशन को ऐसा रख के फिर फोर्सेस का कंपोनेंट ले रहे हो।
ठीक है, कैलकुलेशन सही होगा तो आंसर सही आएगा। वैसे भी हम लोग कर सकते हैं कि अगर एन एक्स एन वाई ऐसा पुट करें, एम जी के कंपोनेंट ले लिए, एक अलोंग the rod हो जाएगा, एक परपेंडिकुलर टू रॉड हो जाएगा। परपेंडिकुलर टू रॉड ये टेंजेंशियल वाला हो जाएगा, along the rod A radial से इक्विवेलेंट। वैसे भी कर सकते हो।
सर एग्जैक्ट आंसर क्या आया? आंसर क्या?
एग्जैक्ट तो अब सॉल्व करना पड़ेगा, इसमें अब पीछे जाना पड़ेगा देखने जहाँ से हम दिए हैं,
आंसर नहीं दिया होगा।
मतलब पीडीएफ देख रहे हैं वो बहुत लास्ट में होगा, अब जाना पड़ेगा। सॉल्व करके देख लेना, आना चाहिए। बाकी कोई सॉल्व किए तो बताओ कितना आ रहा है।
सॉल्व की पर शायद गलत है।
सही किए होगे तो ही आएगा, तो बताओ ना ये कितना आ रहा है। टेंजेंशियल ए कॉस 60, यानी कि √3 कॉस 60 हो जाएगा 1/2। सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, 3 √3 by 18 16 minus 3 √3 by 8 g। नहीं आ रहा है। ए एक्स ए वाई अगर हम सॉल्व करते हैं तो 80 होता है 2, यानी कि 9 by 16 g plus 3 by 4 g 3 8 g 15 by 16 g। तो n x y m into कितना रहा 3 by 16 mg। Minus sign ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि हम जिधर माने हैं उसका अपोजिट डायरेक्शन में है। सेम वाला आ जाएगा, एन वाई लिखोगे तो mg यानी कि mg by 16। अब दोनों का अगर हमको इक्विवेलेंट पूछेगा तो इक्विवेलेंट फाइंड कर लेंगे।
3 √3, ठीक है, √28 mg by 16 कुछ ऐसा आ रहा है। तो करके कर लेना, बाकी लोग कैसे कितना आ रहा है, ठीक है। किस या
Yes sir.
आया, कितना आ रहा है
Sir मेरा अंडर रूट 19/64 mg।
किसी का, ठीक है। एक ऐसा सिलेंडर है रखा हुआ है, बोल रहा है कि सफिशिएंट फ्रिक्शन है फॉर प्योर रोलिंग, थोड़ा सा भी डिस्प्लेसमेंट पे प्योर रोलिंग करने लगेगा, ठीक है। बोल रहा है कि find first theta through which the cylinder rotates before it leaves contact। ठीक है, कंटेक्ट छोड़ने से पहले वो कितना एंगल रोटेट करेगा वो हमको बताना है। And second, velocity of centre of mass before leaving. Question clear है कि एक सिलेंड्रिकल ऐसा ऑब्जेक्ट जो है टेबल पे रखा हुआ है, लुढ़केगा नीचे गिरेगा, एज पे रखा हुआ है, ठीक है। तो बोल रहा है कि जस्ट अगर वो कंटेक्ट छोड़ रहा है तो कंटेक्ट छोड़ने से पहले तक इस पोजीशन से वो कितना रोटेट किया होगा, एकदम एज पे है, और उस समय उसका वेलोसिटी कितना होगा ये हमको बताना है। क्वेश्चन में किसी को दिक्कत है तो बोलो। हेलो,
सर
इसमें भी कैलकुलेशन, हाँ थीटा फाइंड करना है कि भाई एंगल कितना रोटेट करेगा।
वो थीटा है। सर कोई फोर्स बाहर से कोई इम्पल्स नहीं दिख रहा है इधर।
नहीं कुछ नहीं, बस थोड़ा सा मतलब एकदम एज पे है, थोड़ा सा पुश किए हैं, मतलब बस चलने लायक। फ्रिक्शन ऐसा है कि हम थोड़ा भी डिस्प्लेस किए हैं तो रोलिंग, प्योर रोलिंग का जैसा हो जाए। हो गया।
हेलो,
सर एक से नहीं हुआ।
देखो यहाँ पे सिंपल सा है कि सोचना कैसे। यहाँ पे हम पूरे को अगर देख रहे हैं, जैसा भी फोटो दे रखा हो, अगर हम उसको ऐसे देखें एक साइड से, तो ये टेबल का ये एज है, जस्ट लुढ़कने से पहले उसका ऐसा शेप रहा होगा। इसके बाद अगर वो लुढ़क रहा है यानी कि ऐसा कुछ एंगल ये रोटेट किया होगा, ठीक है, इधर से ये जो है इतना थीटा गया होगा, ठीक है, यानी कि इतना एंगल इसने रोटेट करा है। मान लेते हैं कोई भी आर्बिट्रेरी थीटा है, कंटेक्ट कैसे छूटेगा क्या होगा वो हम बात की बात कर रहे हैं। तो ये थीटा यहाँ पे रोटेट किया है। अब हमको दिख रहा है कि इसी पॉइंट के अबाउट ये ऐसा रोटेशन कर रहा है, यानी कि ओमेगा है, मान लेते हैं इसका स्पीड v है। तो यहाँ पे जो पॉइंट ऑफ कंटेक्ट है वो तो इस यहीं पे फिक्स्ड ही रह रहा है और ये सिर्फ रोटेट ऐसा कर रहा है। सेंटर ऑफ मास के पास ओमेगा भी अभी, यानी कि प्योर रोलिंग करता हुआ आगे बढ़ रहा है। तो हम यहाँ बोल सकते हैं कि मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व रहेगा, यानी कि इनिशियल एनर्जी इक्वल टू हम बोल सकते हैं कि फाइनल एनर्जी होगा। इनिशियली इसके पास काइनेटिक एनर्जी होगा, पोटेंशियल एनर्जी जो भी है। तो यहाँ रेस्ट से शुरू हो रहा है, नहीं जस्ट मूव करना शुरू करा है, तो इनिशियली उसके पास सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी रहा होगा, ठीक है। तो पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, तो mgr, हम इसको रेफरेंस लेवल ले लेते हैं। काइनेटिक एनर्जी कितना, जीरो। फाइनली अगर हम देखें तो उसके पास पोटेंशियल एनर्जी mgr, ये हो जाएगा, थीटा है तो कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है। हाइट दिख रहा है, यही हाइट होगा, क्लियर है। और इसके बाद काइनेटिक एनर्जी लिखेंगे तो रोटेशनल होगा प्लस ट्रांसलेशनल होगा, ठीक है। यानी कि इनिशियल एनर्जी और फाइनल एनर्जी की बात कर रहे हैं तो इनिशियली पोटेंशियल एनर्जी है, final potential energy plus kinetic energy total होगा, ठीक है। तो ये चीज आया। अब एक चीज तो पहले से है कि बोल रहा है प्योर रोलिंग है, तो omega equal to V by R हम पुट कर सकते हैं। तो यहाँ से हम इक्वेशन सॉल्व कर रहे हैं, तुम लोग भी साथ साथ सॉल्व कर सकते हो। तो mgr 1 minus cos of theta equal to 1/2, solid cylinder है तो mr square by 2 लिख सकते हैं। ओमेगा को हम लिख रहे हैं v square by r square plus 1/2 mv s। यहाँ से m m गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर गया, यानी कि 4 v square, ठीक है, इतना ही आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं v square by r equal to 4/3 g 1 minus cos of theta. ठीक है, यानी कि v और थीटा में एक रिलेशन हमको मिल गया इतना। ठीक है, इतना हम क्यों लिखे हैं अभी हम बताएंगे। इतना बात में कोई दिक्कत है तो बोलो।
No sir.
Hello, ठीक। अब यहाँ पे हमसे बोला जा रहा है कि कंटेक्ट छूट गया है, तो कंटेक्ट छूटने के लिए अगर हम फोर्सेस की बात करें तो इधर इस पे mg लग रहा है, यहाँ पे इधर नॉर्मल लग रहा होगा, ये एंगल थीटा है, तो mg का अगर कंपोनेंट लेते हैं तो इधर की तरफ आएगा mg cos of theta और इधर की तरफ आएगा mg sin of theta. जब कंटेक्ट छूटता है तो n equal to हमारा mg cos of theta हो जाएगा। ठीक है, उस समय नॉर्मल क्या हो जाना चाहिए, जीरो
Yes sir.
हो जाना चाहिए, यानी कि n minus mg cos theta कितना होना चाहिए, जीरो। यानी कि अगर हम बात करें तो n बराबर mg cos theta उस समय लग रहा होगा। ये जो है सेंटर की तरफ लगने वाला फोर्स है, तो ये किसके बराबर होगा, तो mv square by r के। तो यहाँ से m m cancel, तो यहाँ से v square by are, इसीलिए हम पहले से लिख के रखे थे, ध्यान दो, तो g of cos theta equal to 4/3 g 1 minus cos of theta मिला। तो g g गया 3 4 7, cos theta equal to हमको दिख रहा है 3/7, एंगल मिल गया cos inverse 3/7। इसका अगर हम यूज कर ले ऊपर इसमें तो हमको वेलोसिटी भी मिल जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या था हमारा और सोचना क्या था,
Sir second equation फिर से बताइए ना।
कौन सा,
सेकंड इक्वेशन कैसे है?
ये
Yes sir.
यहाँ पे अगर हम बात करें तो सेंटर के अलोंग टोटल फोर्स कितना होना चाहिए, जीरो, यानी कि n minus m g cos theta कितना होना चाहिए, जीरो।
तो n तो यहाँ से आगे हमको कंटेक्ट छुड़ाना है हमको, ठीक है, या फिर ऐसा लिख, अच्छा सॉरी ऐसा लिख लो, ठीक है, ठीक है, एक मिनट, जो तुम लोग शुरू से यूज करते हो वही चीज यूज कर रहे हैं। यहाँ पे अगर हम इसके फोर्स लिखें तो सेंटर के लॉन्ग रोटेशन ऐसा हो रहा है, तो हम लिख सकते हैं m g cos of theta minus n equal to m b square by r लिख सकते हैं। और कंटेक्ट छूटना है तो n क्या होना चाहिए, 0। अब क्लियर है? हेलो, कभी भी कोई भी पॉइंट अगर सर्कुलर मोशन रोटेट करता है तो net force m b square by r के बराबर हम लोग लिखते हैं। अब n जो है 0 है तो m g cos theta को m b square by r लिख सकते हैं। क्लियर है? हेलो,
सर वो समझ नहीं आया कैसे है।
क्या, कौन बोलो?
सर MB square R वो सर वो तो।
यहाँ पे हमको दिख रहा है कि इसका सेंटर ऑफ मास इधर we speed से जा रहा है, रेडियस are है, इस पे इधर की तरफ mg cos theta लग रहा है, ऊपर की तरफ नॉर्मल लग रहा है, ठीक है। Centre of मास पे अगर हम, अब इसका सर्कुलर मोशन का इक्वेशन लिखो, क्या लिखोगे?
Yes sir.
Net force along centre is equal to centripetal force,
Yes sir.
और कंटेक्ट छूटने के लिए नॉर्मल कितना होना चाहिए, 0, तो नॉर्मल को 0 पुट करके इक्वेट कर लिए, ठीक है। और किसी को कोई दिक्कत है तो पूछो।
सर
हाँ,
वहाँ पे ये कैसे पता कि वो जो वेलोसिटी है वो परपेंडिकुलर ही है?
सेंटर ऑफ मास को अगर हम उस पॉइंट पे बैठ के देखेंगे तो कैसा रोटेट होता हुआ दिखेगा, तुम बताओ। इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ था, यहाँ पे हम इस पे बैठ गए हैं और यहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हैं, कैसा मूव करता हुआ उस समय पे दिखेगा हमको।
यहाँ ओमेगा होगा तो इधर की तरफ भी होगा सेंटर ऑफ मास, यहाँ से देखेंगे तो इससे परपेंडिकुलर ही होगा,
Yes sir.
तो इसलिए। और वैसे भी इस फॉर्मूले में डायरेक्टली क्या लिखते हैं हम लोग, जो भी वेलोसिटी रहता है टेंजेंशियल के अलोंग, तो वही टेंजेंशियल के अलोंग उस समय हमको वेलोसिटी दिख रहा है।
Yes sir.
Second part में घुसेंगे, ठीक है। बाकी क्वेश्चन सब करो और किसी दिन जब सब कंप्लीट कर लो, जो भी डाउट है उसको व्हाट्सएप में भेजते रहो, टेलीग्राम पे भेजते रहो, या फिर उस समय भी अगर पॉसिबल है तो बता देंगे, नहीं तो ज़्यादा होगा तो किसी दिन एक दिन और क्लास रखेंगे, एक्स्ट्रा क्लास में ही उन सबको डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। यानी सैटरडे या जिस दिन भी तुम लोग अगर मान लेते हैं क्लास नहीं है तो उस टाइम पे। बाकी रोटेशन में और किसी पॉइंट में दिक्कत है तो पूछो कोई भी। अमरदीप, कौन कौन है, भाग गया सब,
No sir.
तो बोलो, कहीं नहीं दिक्कत है। देवांशु
सर पूछना मुझे,
तो बोलो,
वो डिस्कनेक्ट हो गया था।
सर नहीं है प्रॉब्लम।
क्वेश्चन सब कर रहे हो?
तुम बहुत सारा। सो एक्सरसाइज 1 में
एक्सरसाइज ये वाला एक ही साथ सोच रहे हैं, सबका जब आ जाए तभी करें, ठीक है, क्योंकि बाकी लोग भी कर लेंगे तो ठीक रहेगा।
सर मैंने आपको एक आप टेलीग्राम पे भेजा था वो स्क्रू वाला।
कब?
सर एक बार और भेज।
सर भेज दिया। सर बाद में फिर डिस्कस नहीं हो पाता ये booklet से। तो सर बाद में booklet डिस्कस नहीं हो पाता,
तो तुम लोग करके जब डाउट रहता है उसको तो बोलते हैं कि सेंस कर करके पूछ लिया करो।
तो वैसे समझ नहीं आता ऑफलाइन।
यहाँ पे तुम्हारा आया था 4-5 हुआ, फिर एक्स्ट्रा क्लास लेकर।
सर जब क्लास
अब तो ये हो जाना चाहिए। हाँ
मतलब जब से सर जब क्लास चलता है उसी समय booklet भी कंप्लीट रहता है तो सही रहता।
सही तो रहता है, लेकिन समय इतना कम बचा हुआ है इसलिए।
सर डेली होमवर्क दीजिए ना, मतलब सारे एक्सरसाइज से तो जब तक क्लास चलेगा तब तक तो हो ही जाता,
ठीक है, तो नेक्स्ट चैप्टर से देते हैं।
फिर बाद में फिर बच जाता सर, फिर बनता ही नहीं है।
तो ऐसे होता है कि उसमें क्वेश्चन कुछ मिक्स दिया हुआ है, तो 2 क्वेश्चन दिए फिर 5 क्वेश्चन, तो ऐसे होता है कि 2-3 क्लास में फिर हो जाता है पूरा होने लायक।
सब मार्क करके मतलब तो booklet में मार्क कर दीजिए क्वेश्चन बना तो सर वो बना लेंगे।
ठीक है, पिछले बार वाला था तो शायद देखते देखते कुछ पता से आइडिया हो गया था। इस बार वाला नया बना है तो देखे भी, वही तुम लोग को बताते वक्त ही दिखता है, देखते हैं। अब।
Hello,
Yes sir. Sir आवाज स्क्रीन नहीं दिख रहा।
आया क्या?
No sir. आ गया।
ठीक है, तो ऐसा दे रखा है इसमें कि अगर एक हमारे पास डिस्क है, डिस्क ठीक है, हम लगाए क्या होगा?
Hello
Yes sir.
Hello,
Screen नहीं दिख रहा सर।
बार बार डिस्कनेक्ट हो जा रहा है, पता नहीं क्यों। आया?
नहीं सर।
ठीक है, रहने दो, बार बार डिस्कनेक्ट हो रहा है। आवाज आ रही है क्या?
सर आवाज आ रहा।
हेलो, ठीक है, बोल रहे हैं क्या रहने देते हैं इसको। हाँ, तुम लोग का एक दिन सैटरडे को क्लास नहीं है शायद उस दिन। हेलो।